दोस्तों लड़कियों की शर्ट में जिव न होने का क्या करण है आज की समय में लड़के और लड़कियां एक बराबर हो चुके हैं जो काम लड़के कर शकते हैं उसी काम में अब लड़कियां भी माहिर होती जा रही हैं दोनों के बीच के कई अंतर अब धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं आज कोई छेतर हो लड़कियां लड़कों से कंधे से कंधा मिला कर आगे बढ़ रही हैं फिर चाहे वो परिवार समालने के बात हो आज लड़कियां किसी से कम नहीं मानी जाती हैं ना ही किसी काम में उनके होसले को कम आका जाता है ऐसी ही बात आती है पहनावे को लेकर लड़कियां भी वो सब पहनती हैं जो लड़के पहनते हैं इन कपड़ों में जीन्स, तिसर्ट, सर्ट, फैंट, टाउजर, आज सभी तरह के कपड़े लगभग शामिल हो गए हैं वैसे भले ही दोनों के पहने का ढ़ंग एकसा हो गया है लेकिन कुछ बाते ऐसी होती है जो लड़की और लड़कियों के कपड़ों में अंतर बता ही देती हैं जैसे महिलाओं और पुरुज की सर्ट के डिजाइन में तो अंतर होता ही है मेकर इस में एक और फर्क होता है और वह यह है कि जहां आज हम आपको इसके पीछे का कारण बताते हैं। आपने देखा होगा कि लड़कों की तमान शर्ट तीसर्ट यहां तक की कूरते में भी जेब होती है। लेकिन लड़कियों की तीसर्ट से लेकर शर्ट में कोई भी जेब नहीं होती। वैसे तो लड़कियों की शर्ट में प्रोकिट के ना होने के पीछे कुछ साइंटिफिक कारण रही हैं। लेकिन बताया जाता है कि इसके पीछे की वज़ा लड़कियों के लेकर ना बदलने वाली सोच है। जिसके तले आज तक हमारा समाज जी रहा है। आज भी लड़की अगर किसी तरह के कफड़े पहन ले तो एक बार तो किसी ना किसी की बास सुनने ही पड़ती है। ये हमारी परंपरा और मानसिक्ता से जुड़ा मामला है। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। इसके अलावा इसके पीछे एक और मानसिक्ता ये भी है कि अगर महिलाओं के कपड़ों में जेब होगी तो वे अपनी जेब में कुछ ना कुछ तो जरूर रखेंगे। इससे उनके सरीर की बनावट बिगड़ जाएगी और सरीर में उभार तेजी से दिखाई देगा। आपको लगेगा कि कितिनी छोटी सी बात थी लेकिन ये छोटी सी बात बड़े बड़े लोगों की मानसिक्ता पर भारी पड़ती है। फैर 21 वी सदी की लड़की और लड़कियों की पहनावे में अब ज्यादा अंतर तो रह नहीं गया क्योंकि दोनों लगभग सेम ही लग करें और जीके से जुड़े रहने के लिए जैनल नौलेज की और भी लेटेस्ट वीडियों देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रुर दबाएं